और मुजफर्ण अगर के बगरा में रालोद की रास्ट्रिया अध्यक्ष जैन चौधरी ने परिवर्तन संदेश रैली को संबोदित करते हुए जैन चौधरी ने कहा कि किसानों की लड़ाई जारी रहेगी दिली के बॉर्डर पर बैटक में किसान जो भी फैसला लेंगे लो जो दध्यक्ष ने ये भी कहा कि अगर वो सत्ता में आये तो किसानों और बुनकरों का पिशला बिल माफ करेंगे और आगे का हाफ कर दिया जाएगा युवाओं को एक करोण नौकरी दी जाएगी और क्या कुछ कह है ये भी सुन लीजिए कि अग्यादियों कि मेरा जिया अच्छा था लेकिन मैं कुछ किसानों को समझा नहीं है किसान अपने आप समझ गए किसानों ने समझ लिया किसान यह दिया समझ लिया को नि को जांते भी जानते हैं दो आज भी तो आपने प्रवाद मन्तिर बता है है अब मैं यह दंदे सुगा जो कल लगार का फैसला है जो भी आनोलन से जुड़े किसान ले ले लो कि उस पैसले के बाद पहला के कारे करने जनका लिए इस किसान शुरी सब्सक्रों खड़े हैं और यहां जो फैसला आपने से जेस को पहुंदेगा नहीं को यह उमी दिलाता जो भी भैसला वहां दिली पेटिए वो लोग लेंगे लोग दलगा हुद तारे करसा उनके साथ रहेगा हमें लस्टी के लडाई के दनी है बिद्ले के लाण उनकी बाद नी मेराई और राजी दनाई राजी दिक्वोट घरन सर भाद पामुर देनी है जो पितान विरोदी खबरों के निश्पक्ष विसलेशन के लिए सब्सक्राइब करें जनतंत्र टीवी एड़ प्रेस दा बेल आइकन नेवर मिस एनी अपडेट अधिक जानकारी के लिए अभी डाउनलोड करें झाल